अमेरिका में जॉर्ज फ्लॉयड की पुलिस कस्टडी में मौत के मामले को लेकर के जारी प्रदर्शनों के बीच एक और अश्वेत व्यक्ति को गोली मारने का मामला सामने आया है। अमेरिका के अटलांटा में पुलिस अधिकारी ने एक श्वेत शख्स को गिरफ्तार करने की कोशिश में गोली मार दी, जिसके बाद उसकी मौत हो गई। इस घटना के बाद अटलांटा में विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं। इसके अलावा पुलिस चीफ ने अपने पद से इस्तीफा भी दे दिया है। अटलांटा के मेयर ने इस बारे में जानकारी दी। अटलांटा के मेयर केशा लॉन्स बॉटम ने कहा कि पुलिस चीफ एरिका शील्ड्स काफी समय से पुलिस विभाग में काम कर रही है। ऐसे घटना के तुरंत बाद एरिका ने पुलिस चीफ के पद से इस्तीफा देने की पेशकश की है। तो वहीं अटलांटा में मारे गए शख्स की पहचान रिशॉर्ड ब्रुक्स के तौर पर हुई है।